हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नई Hero Dawn के बारे में। क्या फीचर मिलेंगे, क्या Price रहेगी, कब तक लॉन्च होगी, ऐसा भी मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हीरो अपनी डॉन को इंडियन मार्केट में एक नई अवतार में लॉन्च करने को तैयार है। सबसे पहले बात करें तो इसके लुक की, तो इसका जो लुक है वो पहले के जैसा ही देखने को मिलेगा। कंपनी की ओर से लुक में ज़्यादा कोई बदलाव नहीं देखने को मिलेगा। Hero Dawn bike के लुक्स को और मजबूत बनाने के लिए इसमें पांच स्पोक अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाएंगे। फीचर में जो है काफ़ी बदलाव देखने को मिलेगा। इसमें आपको हेलोजन लाइटिंग सेटअप देखने को मिलेगा, लेकिन इसमें फुली डिजिटल कंसोल मीटर देखने को मिल सकता है और साथ में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और इसमें आपको सीबीएस यानी कि कोर बैंकिंग सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। इसमें आपको कोई डिस्क ब्रेक ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। यूएसबी चार्जिंग पॉइंट ऐसा भी ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सेफ्टी वायर्स आपको साइड एंड engine cut off sensor भी दिया गया है। आप देख सकते हैं कि पहले के हिसाब से काफ़ी फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। अब बात करी जाए इसके इंजन के बारे में तो कंपनी की ओर से अभी तक इसके बारे में कोई अपडेट नहीं है कि इसमें 100 cc या 125 cc का इंजन के साथ आएगी। Price की बात करें तो आपको अस्सी हज़ार से नब्बे हज़ार के बीच में मिल जाएगी। लॉन्च की बात करें तो इस बाइक को टेस्टिंग के दौरान इंडियन मार्केट में देखा जा चुका है। तो कंपनी इस बाइक को दो या तीन महीने में लॉन्च कर सकती है, यानी कि आपको इस साल के अंत तक आपको रीलॉन्च होती हुई देखने को मिल सकती है। अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।